Hello friends, welcome to my channel Learn with Richa. Uh, in this session I discuss some simplification questions that are related to math section. So maths में जो भी competitive exams में आते हैं तो उसका मैं डिस्कस कर रही हूँ basic to high level questions of simplification. तो <clears throat> इसमें फर्स्ट क्वेश्चन मैंने क्या लिया है, फोर थ्री सेवन सिक्स, ये एडिशन और सब्सट्रैक्शन के क्वेश्चन है। तो इसमें एक्स की वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है। तो इसमें हमने क्या करा है, ये वाला पार्ट है जो हमारे यहाँ आके माइनस हो जाएगा और पूरा सॉल्व करके हमारी क्या वैल्यू आ जाएगी, टू सेवन सेवन थ्री हमारी यहाँ पर वैल्यू इसकी आ जाएगी। Seven six eight two minus four nine zero nine equals two seven seven three, ये इसका आंसर आ जाएगा। <clears throat> उसके बाद है triple five point zero five plus fifty five point fifty plus five point five five plus five plus zero point fifty five equals x. X की वैल्यू हमको इसमें फाइंड आउट करनी है, तो इसका पूरा हम टोटल करेंगे तो हमको यहाँ मिलेगा x equals six twenty one point sixty five. After that क्या क्वेश्चन है, five fifty upon twenty five into two two three two upon seventeen, और ये भी इंटू में है, इंटू और डिवीजन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन का क्वेश्चन है, एक्स इंटू ट्वेंटी टू। तो इसमें क्या है, इसको हम पूरा कट करेंगे डिवीजन मेथड से, तो इसमें ट्वेंटी टू आएगा, इसको करेंगे तो टू फोर्टी एट आएगा, इसको करेंगे तो वन ट्वेंटी टू आएगा। उसके बाद क्या है, पूरा सॉल्व करके ट्वेंटी टू जो है हमारा यहाँ पर नीचे अपॉन में इसका पूरा चला जाएगा। तो इसमें हमारा क्या है, हमारी क्या वैल्यू हो जाएगी, three zero two fifty six, ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्या क्वेश्चन है, एट की power one point four into four की power one point seven into sixteen की power zero point two equals two raise to power x. उसके बाद ये क्या है हमारा two raise to power three है, two raise to power three into one point four, इसको हम पूरा two raise to power four two ये है, two raise to power four ये है। फिर क्या है, इसको हमने पूरा एड ऑन कर दिया है, four point two plus three point four plus zero point eight, तो two raise to power eight point four ये वाला क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। आफ्टर डैट ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन है, ये थोड़ा अलग पैटर्न का क्वेश्चन है, बट ये वाला क्या है, बेसिक क्वेश्चंस के अंदर आता है फ्रैक्शन मेथड में। तो इसमें two three four three two, इसको हम पूरा एक इसमें लिख लेंगे, एक यहाँ लिख लेंगे, और जो डिवीजन वाला अपॉन वाले हैं वो हम इसमें एक उसमें लिख लेंगे एक्स की वैल्यू। तो यहाँ पर क्या है, two plus fifteen upon twelve, तो यहाँ टू की वैल्यू आ जाएगी two plus one plus three by twelve. इसको हम पूरा डिवाइड करके लिखेंगे, कितनी बार ये जाएगा, तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, तो फिफ्टीन बाई ट्वेल्व ये वाला आ जाएगा। इसको हम ऐड करेंगे three plus one by four, तो थ्री वन बाई फोर ये क्या आ जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद क्या है, <clears throat> ये वाला क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिया है, Fifteen one by four plus thirty two into one by three plus twelve into three by four into seven. इसको पूरा सॉल्व आउट करेंगे तो एक्स हमारा यहाँ आ जाएगा plus thirteen into one by four equals में sixty four, sixty one upon four plus ninety seven upon three. इसको हम पूरा सॉल्व आउट करके इसमें पूरा लिखेंगे तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, इसको पूरा सॉल्व करेंगे sixty one by four plus ninety seven by three, ये वाला हम इसको पूरा इसका एडिशन करेंगे। आफ्टर दैट ट्वेल्व से इसको डिवाइड करेंगे, one six five one upon twelve इसको माइनस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा क्या आंसर आ जाएगा, one twenty four into one by three, four by seven twelve आएगा और ये वाला हमारा इसका पर्टिकुलर आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्या क्वेश्चन हमने लिया, three point six into one point five plus four point four into two point five. Multiplication का क्वेश्चन है, x equals three point six, इसको हम पूरा क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे और माइनस करेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी one sixteen point four minus three point three six, तो एक्स के हमारा क्या आंसर आ जाएगा थर्टीन पॉइंट जीरो फोर, ये इसका आंसर आ जाएगा। उसके बाद क्या क्वेश्चन है, one three one one divide by one by nine plus eight five two five divide by six twenty five equals x. तो एक्स की क्या वैल्यू आ जाएगी, ये वाली इसकी पूरी वैल्यू है, एक्स इक्वल्स इससे इससे डिवाइड करेंगे प्लस इसको इससे डिवाइड करेंगे तो हमारा six ninety plus thirteen point six four ये आ जाएगा। तो एक्स की हमारी वैल्यू आ जाएगी seven zero three point sixty four, ये हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। उसके बाद हमारा यहाँ क्या है, two five six zero zero divide by sixteen divide by sixteen equals x. तो एक्स इक्वल्स ये वाला हमारा है into one by sixteen into one by sixteen, two five six zero zero into sixteen into sixteen two fifty six आ जाएगा और एक्स की हमारी वैल्यू ये इससे पूरा हंड्रेड टाइम्स कट जाएगा तो इसके हमारा आंसर आ जाएगा हंड्रेड। आफ्टर दैट क्वेश्चन है three by nine into two two eight six plus two by eleven into one three nine seven equals x. तो x equals three into two fifty four nine से इसको हम पूरा कैंसिल आउट करेंगे, कितने टाइम्स जाएगा two fifty four times plus two into eleven से ये कैंसिल आउट होगा one twenty seven times, seven one twenty seven times जाएगा। उसके बाद एक्स की हमारी क्या वैल्यू यहाँ आएगी, seven sixty two plus two fifty two, तो एक्स के हमारे क्या आंसर आ जाएगा वन ज़ीरो वन सिक्स, ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा। सो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो यहीं तक था simplification का, और मैं इसमें basic to high level questions discuss कर रही हूँ। तो आप लोग को मेरा ये वीडियो लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को। और जो भी लेटेस्ट अपडेट मैं डालती रहूँगी नोटिफिकेशन के लिए, तो उसके लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you.